नमस्कार, Swaraj Abhiyan प्रेस विज्ञप्ति दिनांक 9 अगस्त 2015। स्वराज अभियान ने दिल्ली पुलिस द्वारा जय किसान मार्च को दिल्ली में प्रवेश करने से रोकने को अलोकतांत्रिक व शर्मनाक बताया है। पहले से पूरा रूट बताने और इजाजत लेने के बावजूद जय किसान ट्रैक्टर मार्च को दिल्ली में प्रवेश करने से पहले पुलिस ने रोका। Jai Kisan Andolan का काफिला आज सुबह मेवात के मुंह से शुरू हुआ तो भारी बारिश की परवाह किए बिना करीब 100 ट्रैक्टरों का काफिला दिल्ली की ओर बढ़ा। रास्ते में यह मार्च मेव में आंदोलन कर रहे किसानों के धरना स्थल पर पहुंचा। उसके बाद सोहवा व बादशाहपुर से होते हुए जब यह काफिला दिल्ली बॉर्डर पर आया तो करीब 200 ट्रैक्टर व करीब 50 अन्य वाहन भी इनमें शामिल थे। रास्ते में अनेक जगहों पर जय किसान ट्रैक्टर मार्च का किसानों द्वारा जोरदार स्वागत किया गया। सैकड़ों कलश Yogendra Yadav को भेंट किए गए। इस अभियान में रोजका मेव से Swaraj Abhiyan के संयोजक आनंद कुमार व वरिष्ठ सदस्य Prashant Bhushan भी शामिल हुए। शांतिपूर्वक तरीके से करीब छह सौ पैंसठ किलोमीटर की यात्रा पूरी कर चुके जय किसान ट्रैक्टर मार्च को कहीं भी पुलिस द्वारा नहीं रोका गया। मगर दिल्ली में बैठी केंद्रीय सत्ता को किसानों का दिल्ली में आना पसंद नहीं आया। इसलिए बिना किसी नियम कायदे का हवाला दिए हजारों गांव की मिट्टी को संसद तक पहुंचाने के लिए अपने साथ लेकर आ रहे मार्च को दिल्ली पुलिस ने रोक दिया। कहा गया कि आप दिल्ली में समूह में प्रवेश नहीं कर सकते। जय किसान ट्रैक्टर मार्च का नेतृत्व कर रहे Yogendra Yadav व दिल्ली के तिमारपुर के विधायक पंकज पुष्कर सहित आनंद कुमार व Prashant Bhushan ने पुलिस को लगातार समझाने की कोशिश की। उन्हें यह समझाया कि यह किसान के अस्तित्व से जुड़ा सवाल है। देश की राजधानी में किसानों को आने से रोकना अलोकतांत्रिक ही नहीं बल्कि देश के किसानों को सत्ता के दरवाजे तक पहुंचने से रोकने का असभ्य व शर्मनाक कार्य है। सैकड़ों की संख्या में वहां मौजूद लोगों को वहीं पर संबोधित किया गया। बढ़ते जनसमर्थ के चलते पुलिस पर दबाव बढ़ा तो जय किसान मार्च को बिना ट्रैक्टरों के जंतर मंतर तक जाने की इजाजत दी गई। किसानों की आवाज को बुलंद कर संसद तक सुनाने के इरादे से चले मार्च के संयोजक Yogendra Yadav ने घोषणा की कि उनके लिए किसानों की आवाज महत्वपूर्ण है, जिसे संसद तक सुनाने के लिए वे पैदल भी चलेंगे। इस घटना के उपरांत Yogendra Yadav मार्च में चल रहे साथियों के साथ पैदल चले। ट्रैक्टर वहीं बॉर्डर पर रोक दिए गए। Yogendra Yadav ने कहा कि वोट के लिए किसानों के दरवाजे तक बड़ी कारों के काफिलों में जाने वालों को आज किसान के ट्रैक्टर इस देश की राजधानी में मंजूर नहीं। इसी मतभेद के खिलाफ संघर्ष जारी रहेगा। जय किसान, जय हिंद, Swaraj Abhiyan मीडिया।